ममता दीदी कह रही हैं कि पहले से ही सोनार बांग्ला है, आप क्या सोनार बांग्ला बनाएँगे, क्योंकि आप तो विभाजन की राजनीति करने आए हैं पश्चिम बंगाल में।
देखिए Chitra जी, मैं तो खुद बंगाल से बहुत ताल्लुक रखता हूँ, बंगाली बोलता भी हूँ और आप भी बंगाल गई होंगी। सोनार बंगला था कभी। देखिए बंगाल के लिए कहा जाता था what Bengal thinks today India thinks tomorrow. Bengal इतना महान था, मगर आज बंगाल की परिस्थिति, अभी कल्चर की बात की गई थी, बंगाल के कल्चर में कभी भी अटैक नहीं लिखा है, किसी को मारना बिल्कुल नहीं लिखा है। राष्ट्रीय अध्यक्ष जाएँ, उनके ऊपर आप पत्थरबाजी करें और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यही ममता बनर्जी कहे कौन नड्डा डड्डा पड्डा डड्डा आएगा तो हम पत्थर मारेंगे।
हम्म।
आप बताइए, बंगाल कभी, अरे बंगाल ने पूरे भारतवर्ष को आध्यात्मिक लौ दिखाया है। विवेकानंद से लेके अरबिंदो घोष तक, स्वामी परमहंस से लेके जितने भी महान पुरुष हुए बंकिम तक, सबने एक अलौकिक लौ दिखाया है पूरे हिंदुस्तान को। इसलिए यह कहना कि नड्डा डड्डा डड्डा क्या होता है, ये ये कल्चर बंगाल का नहीं है। कहीं ना कहीं ये ममता बनर्जी का डर है। और देखिए बंगाल की जनता आपका ये डिबेट देख रही होगी। मैं एक बहुत बड़ी बात कहता हूं, जब अम्फान साइक्लोन आया था बंगाल के अंदर, अम्फान साइक्लोन में आप पूछिए, कांग्रेस के प्रवक्ता से भी पूछिए, अम्फान साइक्लोन के बाद हजार करोड़ रुपए से अधिक, कुल मिलाकर सत्ताईस सौ करोड़ रुपए मोदी जी ने वहाँ पर दिए।
हम्म। हाँ।
पहले हजार करोड़ रुपए दिए, बाकी सब कुछ मिला के सत्ताईस सौ करोड़ रुपए हुए। आज जनता क्या कह रही है बंगाल की सरकार को? चाल चोर सरकार, मतलब चावल चोर, त्रिपाल चोर सरकार। त्रिपाल जो हमने दिया था वो त्रिपाल जनता तक अम्फान में नहीं पहुँचने दिया गया है।
हम्म।
और इसलिए मैं बताता हूँ, और ये पूरा केस हाईकोर्ट में गया, ये है हाईकोर्ट का जजमेंट। कलकत्ता हाईकोर्ट ने कहा इसको सीएजी का ऑडिट कराइए, पैसा कहाँ चला गया। ममता बनर्जी ने तुरंत जाके सुप्रीम कोर्ट में केस किया कि सीएजी का ऑडिट मैं नहीं कराऊँगी। ए तो भय कहनो, मैं दीदी से पूछना चाहता हूँ, ए तो भय कहनो, क्यों नहीं सीए सीएजी से ऑडिट कराएँगी आप? अगर हाईकोर्ट कह रहा है कि सीएजी से ऑडिट कराना पड़ेगा, मोदी जी ने चावल भेजा, मोदी जी ने तिरपाल भेजा, कहाँ गया ये चाल चोर सरकार, तिरपाल चोर सरकार, चौलबे ना चौलबे ना चौलबे ना, चार चोर सरकार, तिरपाल चोर सरकार।
जी। किसी बात का डर है क्या अर्पिता घोष जी? जो आरोप Sambit पात्रा यहाँ पर लगा रहे हैं उसका भी जवाब दीजिए। और यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात, ये भीतरी बनाम बाहरी की लड़ाई ममता बनर्जी आखिर क्यों? और जो आरोप अमित शाह की ओर से लगाए गए थे वहाँ पर रैली के और रोड शो के दौरान, उन्होंने कहा था कि क्या इंदिरा गांधी या दूसरे तमाम कांग्रेस के नेता जब जाते थे पश्चिम बंगाल, उस दौरान भी ममता बनर्जी जब कांग्रेसी थी यही भाषा बोलती थी। आज किस बात का डर है दीदी को?
शायद शायद एक आप, एक गलती हो रही है, क्योंकि ये जो उन्होंने बहिरागत बोले हैं कि बाहर से आई हुई है, ये जो कल्चर की बात है, मतलब जो जो कल्चर वो ला रहे हैं बंगाल में, ये बंगाल की कल्चर है नहीं।
हम्म।
ये जो अभी Sambit जी ने बोल रहे थे कि हम बहुत ताल्लुकात रखते हैं, तो हम भी उड़ीसा से बहुत सारे ताल्लुकात है, उससे आप बंगाल की कल्चर समझ जाएँगे। ये हो नहीं सकता, इतना आसान नहीं है। हम यहाँ पे जन्मे हैं, हम यहाँ पे बड़े हुए हैं, हम जानते हैं कि बंगाल की कल्चर क्या है। हाँ, ये जो आप बता रहे हैं अभी आप अम्फान के बारे में बोल रहे हैं कि बंगाल की लोग चाल चोर बोल रहे हैं, ट्रिपल चोर बोल रहे हैं। आप बोलिए, ये जो आप लोग ये बना रहे हैं बीजेपी वालों, आप आइए ना बंगाल में, हम आपको बता रहे हैं, आप आइए, घूमिए, कहाँ जाना है आपको, मेरे साथ चलिए।
हम्म।
कौन चाल चोर बोल रहा है तृणमूल को?
आइए तो पत्थर मारेंगे आते, घूमिए, आपके साथ क्यों जाएँगे?
आप, आप, आप लोग ये बोलने की मत, मत कोशिश कीजिए।
हम अकेले नहीं जा सकते हैं, हम आएँगे तो पत्थर मारेंगे, फिर बोलते आइए ना।
दो हजार सत्ताईस सौ करोड़ रुपया देके दो लाख करोड़ की प्रॉब्लम है, इतना बड़ा अम्फान हुआ है, आप लोगों को पता है।
वाह
मोदी जी आके घूम के चले गए, कितना दिया? हजार करोड़, उसके बाद हजार करोड़, दो हजार करोड़ दिए हैं।
वो पूछ रहे हैं कि बंगाल घूमने के लिए आपकी जरूरत क्यों पड़ेगी?
आपको क्या लगता है कि बंगाल में इतना जो यहाँ पे प्रॉब्लम हुई थी अम्फान के दौरान, उसका जो सल्टा है, सिर्फ कलकत्ता में साढ़े पांच हजार पेड़ गिर गया था खाली कलकत्ता में।
हम्म।
तो आपको क्या लगता है आपका दो हजार करोड़ बहुत बड़ी बात हो गई है कि मोदी जी आके दे दिए हैं, सब कुछ मोदी जी भेजते हैं, चाल, चावल मोदी जी भेजते हैं, तिरपल मोदी जी भेजते हैं। बंगाल की सरकार ऐसे हाथ में हाथ लेके बैठे, बैठे हुए हैं, हम लोग कुछ नहीं करते, सब अभी लोग करते हैं।
नहीं नहीं अर्पिता जी, एक बात समझ से परे है, क्या केंद्र सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर ब-, बंगाल की सरकार आगे नहीं बढ़ सकती ताकि वहाँ के लोगों की बेहतरी हो?
कमाल की बात करते हैं आप। केंद्रीय सरकार, केंद्र सरकार क्या कदम से कदम मिलाकर आज तक किसी राज्य के साथ चले हैं?
हम्म।
कोई फेडरल स्ट्रक्चर को केंद्रीय सरकार मानते हैं? किसी भी बिल को केंद्रीय
Chitra जी,
बोले Sambit जी।
पार्लियामेंट में लाने नहीं देते हैं, जबरदस्ती पार्लियामेंट सेशन बंद
हाँ,
Chitra जी,
रखते हैं ताकि किसी ने कोई बात ना कर सके। कभी किसी ऑपोजिशन में बात करते हैं तो तुरंत उसको बुलडोज कर देते हैं। ये क्या एक केंद्र सरकार चलाने की, एक फेडरल स्ट्रक्चर चलाने की सिस्टम है? Sambit जी को पता नहीं है कि कैसे पार्लियामेंट चला जाता है। विंटर सेशन बंद कर दिए गए।
गैर
ये तो
आप लोग ये सब नहीं
बीजेपी शासित
हम लोगों को तो कुछ पता ही नहीं
देखते, फेडरल स्ट्रक्चर
राज्यों को बीजेपी तंग
है, हम लोगों को तो
बंगाल में
करती है,
बंगाल का कल्चर पता
आते हैं,
जो आरोप लगा
नहीं, पार्लियामेंट
केंद्रीय सरकार
रही हैं अर्पिता घोष।
पता नहीं, ये तो सारे भगवान आप ही लोग हैं।
सब कुछ झूठ है। कमाल है, कमाल है, बुलडोज करके सब रख देते हैं। आप लोग पार्लियामेंट चलाते हो, कोई भी बिल पास करने की आपके पास
सुनिए मैडम, मैं बोल लूँ जरा, आप बुलडोज मत करिए, मैं जवाब दे रहा हूँ। अब सुनिए, सुनिए Chitra जी, Chitra जी, मुझे, मुझे बहुत आश्चर्य हो रहा है।
हम्म, बोलिए।
यहाँ पर कहा जा रहा है कि हम लोगों को कुछ पता नहीं और बाहरी भीतरी की बात हो रही है कि हम लोग कल्चर नहीं समझते हैं, हम जाएँगे तो ये बा-, हम बाहरी लोग हैं। बताइए, ये रोहिंग्यान और ये बांग्लादेशियों के लिए तो ममता जी रोती हैं।
आपका कल्चर बाहरी है।
नहीं सुनिए ना, अब रोहिंग्यान का कल्चर आपका है, आपका है रोहिंग्यान का कल्चर। रोहिंग्यान के कितने फिरकों ने वहाँ पर बैठक किया था और हिंदी में कहा था कि जो हमको हाथ लगाएगा काट के रख देंगे, तो ममता बनर्जी समर्थन में उतरी थी। रोहिंग्यान ममता दीदी की हो सकती है, ममता बनर्जी की कल्चर की हो सकती है, हम अपने कल्चर के नहीं है। अरे हम तो माँ को पूजा कर, दुर्गा पूजा करने वाले लोग, भगवान जगन्नाथ की पूजा करने वाले लोग, हम आपके नहीं हैं। काली माँ को मानने वाले लोग हम आपके नहीं हैं, मगर बांग्लादेशी और रोहिंग्यान वो आपके हो गए।
सिर्फ दुर्गा पूजा और काली पूजा करने से संस्कृति नहीं होता है, कल्चर नहीं होता है।
ये कल्चर है। अरे बंगाल का कल्चर दुर्गा मातार कल्चर। ना ना ना, आप ना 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 दीदी सुनो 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 दीदी, आप, आप, आप नहीं सुनो, आप नहीं सुनो दीदी, आप नहीं सुनो, हम तो हम तो हम तो काली माँ को मानते हैं, हम तो काली माँ को मानते हैं, रोहिंग्यान तो नहीं मानते काली माँ को।
सिर्फ दुर्गा पूजा और काली पूजा करने से कोई कल्चर नहीं बन जाता है। आप यहाँ पे आके बोलपुर में रविंद्रनाथ टैगोर के वहाँ पे आके अमित शाह जी ने आके रविंद्रनाथ के लोग जहाँ पे वो बैठते थे वहाँ पे आके बैठते हैं।
हम आपके बाहरी हो गए, काली माँ को मानने वाले बाहरी हो गए, मगर रोहिंग्यान जो है वो आपके अपने बच्चे हो गए।
कल्चर क्या समझते हैं? कल्चर का आप खाली दुर्गा माँ काली माँ छोड़िए, आप आइए बंगाल में।
ऐसे कैसे हो गया? हम बाहरी कैसे हो गए?
बंगाल सिर्फ दुर्गा माँ काली माँ नहीं है, बंगाल टैगोर की है, बंगाल विवेकानंद की है, बंगाल बंकिम चंद्र की है, बंगाल हमारे जो कल्चर है, ये आप हम, हम आपको ये कल्चर का बात कर रहे हैं, हम कोई दुर्गा माँ काली माँ की बात कर नहीं रहे हैं।
अरे नड्डा जी तो, अरे नड्डा जी तो, नड्डा जी तो माँ दुर्गा को मानते हैं, वो बाहरी हो गए, मगर रोहिंग्यान जो है वो बंगाल के हो गए। ऐसे कैसे हो सकता है? बांग्लादेशी जो है वो बंगाल के कल्चर को समझते हैं, मगर हिंदुस्तानी बंगाल के कल्चर को नहीं समझते हैं।
आप, आप तो आप आपका अमित शाह जी ने आके रविंद्रनाथ टैगोर की खटिया पे बैठ के वहां पे आके साइन कर रहे हैं, ये आपका कल्चर है।
ये कैसे हो गया? जय श्री राम बोलने पर ममता बनर्जी नाराज हो जाती है, क्या ये बंगाल का कल्चर है? आप बताइए, आप बताइए।